Cherish OS 3.9.5 का एक लेटेस्ट अपडेट आया हुआ है हमारे miatoll डिवाइस के लिए और मैं इसे यूज कर रहा हूँ poco के M2 Pro device के अंदर। आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आए थे भाई redmi के Note 10 Pro के पीछे हाथ धोके पड़े हुए हो, miatoll किधर गया? तो भाई इसके अपडेट नहीं आ रहे थे और इसके पहले मैंने ऑक्सीजन OS डाला था, तीन दिनों तक वो डाला रहा और मुझे रिव्यू करने का पता नहीं क्यों मन ही नहीं कर रहा था। रोम काफ़ी अच्छा था, सब कुछ ठीक लगा, लेकिन रिव्यू करने का हिम्मत नहीं हुआ, मन नहीं किया, क्योंकि मैं उतना ज़्यादा इंप्रेस नहीं था ऑक्सीजन OS से, इसलिए वो स्किप कर दिया। उसके बाद ये अपडेट आया है जो कि मैं यूज कर रहा हूँ और बताता हूँ कि क्या कुछ यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है। तो ऐसा नहीं कि भाई मैं जानबूझ के वीडियो स्किप कर रहा हूँ, नहीं लेके आ रहा हूँ, भाई उधर डिस्टर्ब चल रहा था, तबीयत ख़राब थी, अभी भी थोड़ा बहुत है गले का प्रॉब्लम। लेकिन हाँ, चलिए देखते हैं कि यहाँ पे क्या कुछ हमें नया देखने को मिलता है और क्या है चैनल वगैरह। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ दोनों चैनल को सब्सक्राइब, ताकि रेगुलर अपडेट आपको जो मिल सके। और इस डिवाइस के लिए जल्द ही आपको MIUI 13 का अपडेट देखने को मिलने वाला है। तो ये जो अपडेट है ना, ये एक HOTFIX अपडेट है। पिछले वाले में थोड़ा बहुत कमियां थी, उसे भी फिक्स कर दिया गया है। और यहाँ पे आपको 12L लिखा हुआ मिल जाता है, जहाँ पे ड्रैग करने पे आपको यहाँ पे 12L का है जो साइन भी देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही है। यहाँ पे चेरिश जो कि 3.9.5 है, मेंटेनर का आपको नाम देखने को मिलेगा, जुलाई 5 का सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आपको OZ1 kernel use किया गया है वेलवेट का। और यहाँ पे आपको नेक्स्ट देखने को मिलता है इन्फोर्सिंग। बिल्ड डेट बिल्कुल ही लेटेस्ट वाला है जो कि 11 अगस्त का आपको यहाँ पे दिखाई देता है। बाकी बैक और आते हैं तो आपको मिलता है सिस्टम, और सिस्टम में वही सारी चीज़ें देखने को मिलती है जो कि पहले भी आपने है जो यूज कर रखा है। बट यहाँ पे एक आपको प्रोफाइल का ऑप्शन मिलता है और रियली में विदाउट इस प्रोफाइल के यूज किए हुए परफॉर्मेंस काफ़ी बेटर लगा है मुझे और आपको भी ये पसंद आएगा। बट आप यहाँ से और भी चाहो तो बूस्ट कर सकते हो। अपडेटर तो आपको मिलता ही है, जहाँ से आप OT अपडेट वगैरह चेक कर पाओगे अवेलेबल है या नहीं। और पिछले अपडेट में OT update का थोड़ा बहुत बग था, उसे भी यहाँ पे फिक्स किया गया है। बाकी जेस्चर के अंदर वही सारे कस्टमाइजेशन देखने को मिलते हैं जो कि मैंने पहले भी आपको बता रखा है, तो इनका भी बेनिफिट आप यहाँ पे ले पाओगे। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट और ऐप्स लॉक वगैरह, जो कि परफेक्ट वर्किंग है। बाकी अगर साउंड के प्रोफाइल में इन करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है नोटिफिकेशन का ऑप्शन, पर ऐप का, टच, वाइब्रेट, क्लियर स्पीकर और भी बहुत सारे ऑप्शंस वगैरह। और यहाँ पे वाइब्रेट पैटर्न को कंट्रोल करने का भी ऑप्शन आपको मिलता है, जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। मैंने जितना भी यूज किया मुझे बैटरी काफ़ी अच्छा लगा है और बैटरी से रिलेटेड आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आने वाली। और यहाँ पे आपको बैटरी परसेंटेज, क्या पावर बचा हुआ है, कितना बार चार्ज किया है, वो सब कुछ आपको डिटेल यहाँ पे मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है वॉलपेपर स्टाइल, बिल्कुल ही सिंपल और सेम टू सेम पहले जैसा ही है। लाइव डिस्प्ले के अंदर आपको रीडिंग मोड और कलर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पे टाइम आउट आपको देखने को मिलता है, स्मॉल बिट और वॉलपेपर जूम इफेक्ट्स वगैरह आप लगा सकते हो।
एम्बिएंट इक्यू देखने को मिल जाएगा, एक्सीडेंटल बैकअप आपको मिलता है। और अगर आपको हल्का फुल्का लैग वगैरह फील हो ना तो इस ऑप्शन का आप ऑन करके ऑफ कर देना, उसके बाद आपको काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। Tap to wake up, wake on plug, display cut out और यहाँ पे एलसीडी फीचर्स वगैरह आपको देखने को मिलते हैं जो कि आप यूज में ला सकते हो। और ये सेम शॉर्टकट आपको यहाँ पे क्यूएस में भी देखने को मिलेगा जो कि आप यहाँ से एक्सेस कर पाओगे, यूज कर पाओगे। बाकी अगर इसके ह्यूज कस्टमाइजेशन की बात करें ना तो सब कुछ काफ़ी हद तक सिमिलर पहले जैसा है, जिसमें कोई चेंज नहीं किया गया है। लेकिन हाँ, यहाँ पे कुछ आपको नए फॉन्ट्स वगैरह जरूर देखने को मिल जाएंगे अगर आप फॉन्ट्स वगैरह ज़्यादा यूज करते हो तो। छोटे मोटे चेंज किए गए हैं, वाईफाई का नया आइकन ऐड कर दिया गया है। अगर आप एयर ड्रॉप वगैरह यूज करते हो ना तो उसके भी बैटरी परसेंटेज ऐड किया गया है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि सभी डिवाइस में आपको देखने को मिले, क्योंकि जो मैं यहाँ पे चेंज बता रहा हूँ वो यूनिवर्सल चेंज है। तो डिवाइस के अनुसार कभी कभी कुछ कुछ चीज़ें हैं जो बदल जाती है, यानी चेंज हमें देखने को नहीं मिलता। बाकी ये सारे कस्टमाइजेशन तो आपको ऑलरेडी यहाँ पे पता ही है कि क्या कुछ हमें यहाँ पे नज़र आता है। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है वही gaming, unlimited photo, higher FPS और स्ट्रीमिंग के लिए एफपीएस और गेमिंग का जो लुक है वो थोड़ा सा चेंज किया गया है हमारे डैशबोर्ड से रिलेटेड, जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ क्या चेंज है। तो यहाँ पे जैसे ही मैं इस पर टैप करूँगा, इस पर डालूंगा तो आप देखोगे हल्का सा यूआई के अंदर चेंज किया गया है, जबकि फीचर्स काफ़ी हद तक सेम पहले जैसा आपको देखने को मिलता है। तो ज़्यादा भी बिग चेंज यहाँ पे नहीं मिलता। पिक्सल का आपको लॉन्चर देखने को मिल जाएगा और बाकी यहाँ पे आपको गूगल डिस्कवर वगैरह देखने को मिलता है जो कि हमारा अच्छे से काम करता है। लेकिन वहीं पे बात करें कि आखिर ऑफिशियली चेंज लॉग में क्या कुछ लिखा गया है, तो चलिए उसके ऊपर एक नज़र डाल लेते हैं। तो ये जो आपको चेंज लॉग दिखाई दे रहा है ना, ये हमारे डिवाइस साइड का चेंज लॉग है जो कि आपके डिवाइस के अंदर देखने को मिलेगा। जैसे कि आप स्ट्रीम कर दिया गया है, प्लेबैक कंट्रोल ऐड किया गया है, एंड्रॉयड 12 का यहाँ पे स्टॉक क्यूएस पैनल ऐड कर दिया गया है, बैंकिंग का प्रॉब्लम का कुछ लोग शिकायत कर रहे थे कि काम नहीं कर रहा है, उसे इस अपडेट के अंदर फिक्स किया गया है। बाकी यहाँ पे वाईफाई सिग्नल थोड़ा वीक आ रहा था, लोगों के कंप्लेन आए थे वाईफाई सिग्नल से रिलेटेड, उसे भी यहाँ पे थोड़ा इंप्रूव किया गया है ताकि आपको अच्छा सा वाईफाई सिग्नल देखने को मिल सके। और पिछले टाइम आपको MIUI का कैमरा देखने को मिला था, लेकिन जैसे कि पता है miatoll में चार पाँच डिवाइसेज आते हैं, तो कुछ डिवाइसेज में Anx काम कर रहा था और कुछ में काम नहीं कर रहा था, इसलिए इसे रिमूव किया गया है। तो मे भी जल्दी प्रॉब्लम को फिक्स करके वापस ऐड किया जाएगा। तो इस बार आपको Anx नहीं मिलता, आपको GCAM से काम चलाना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है added back Q T I health, ठीक है, तो ये चीज़ें देखने को मिलेगी। तो ये है हमारा डिवाइस का चेंज लॉग। लेकिन वहीं पे यूनिवर्सल चेंज लॉग की बात करें तो यहाँ पे काफ़ी कुछ चीज़ें आपको नजर आती है, जैसे कि सेकेंडरी कलर ऐड किया गया है लॉक स्क्रीन क्लॉक के लिए, वाईफाई का यहाँ पे आइकन ऐड हो चुका है, फोर्स बैकग्राउंड फ्रीजर ऐड हो चुका है, कुछ नए फॉन्ट्स ऐड किए गए हैं, यहाँ पे सपोर्ट कर दिया गया है स्टैंड बाय पॉलिसी से रिलेटेड कुछ यहाँ पे, बाकी मीडिया एटवर्क नोटिफिकेशन कस्टमाइजेशन वगैरह, और ऐड यहाँ पे E R O F S support किया गया है इस बिल्ड के लिए। और ये काफ़ी अच्छा चीज़ है जो कि मैंने पिक्सल ओ एस के रिव्यू के टाइम में इसे अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि क्या कुछ है।
आपने देखा होगा, रेगुलर यूजर्स हो तो आपको पता होगा, अदरवाइज वो देख लेना, पता चल जाएगा। ओ टी अपडेट के बारे में मैंने आपको बताया है कि पहले प्रॉब्लम कर रहा था उसे फिक्स किया गया है और छोटे मोटे यहाँ पे और भी चीज़ें यहाँ पे फिक्स की गई है और गेमिंग का थोड़ा सा रीडिजाइन वगैरह है जो किया गया है। तो यही टोटल चेंज देखने को मिलता है। बट एक्चुअली में अगर आप फ़ोन के अंदर फाइंड आउट करोगे तो ज़्यादा बिग चेंज आपको नज़र नहीं आता, सब कुछ काफ़ी हद तक सिमिलर देखने को मिलता है। बाकी स्मूथनेस मुझे काफ़ी हद तक सही लगा और काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है। लेकिन वहीं पे बात करते हैं परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है, क्योंकि अगर रोम अच्छा है और परफॉर्मेंस अच्छा ना हो तो यूज करने का कोई फ़ायदा नहीं होता। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है अनटू का रिजल्ट जो कि ओवरऑल काफ़ी परफेक्ट है। और ये है हमारा गीकबेंच जो कि ये भी काफ़ी अच्छा आपको दिखाई देता है, इसमें भी कोई कमी मैं नहीं कहूँगा कि है। और सी पी यू थ्रोटल भाई नॉर्मल विदाउट प्रोफाइल के काफ़ी मस्त रिजल्ट देता है, जहाँ पे आपको no C P U throttle detection दिखाई देता है। मैक्स एवरेज और मिनिमम भी आप देख सकते हो बिल्कुल ही ग्रीन ग्रीन है। तो ये काफ़ी पावरफुल लगा है जैसा कि मैंने कहा था। और चार्जिंग स्पीड भी काफ़ी सही लगा, ओनली ऑन 19 मिनट में 28% चार्ज हो रहा है, तो आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, तो इससे रिलेटेड शिकायत नहीं आने वाली। और हर बार की तरह यहाँ पे फोटो स्टोरेज अनलिमिटेड मिलेगा, तो जितना चाहो उतना फोटो वीडियो अपलोड कर लो। बाकी एल वन का सपोर्ट आपको यहाँ पे मिल जाता है और डिवाइस भी आपको सर्टिफाइड देखने को मिल जाएगा, तो इससे रिलेटेड आपको दिक्कत नहीं आएगा। और गेमिंग में आपको 90 एफ पी एस भी अनलॉक मिलता है, बट बाय चांस आपको पता ही है कि बी जी एम आई हमारा यहाँ पे बैन हो चुका है। देखते हैं कब तक ये कम बैक करता है। तो यही टोटल चेंज आपको देखने को मिलते हैं इस बार के cherish os के अंदर, जो कि ओवरऑल काफ़ी हद तक ठीक है। स्टेबिलिटी यहाँ पे इंप्रूव हो चुकी है और फीचर्स वगैरह तो आपको यहाँ पे ऑलरेडी पता ही है। बाकी यहाँ पे वॉल्यूम बार का तो यूआई पहले ही चेंज हो चुका था, जो कि मैंने काफ़ी टाइम पहले ही आपको जो बता दिया था, दिखा दिया था, तो वही चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, जो कि थोड़ा सा और यहाँ पे पहले से ऑप्टिमाइज हो चुका है। क्या ख्याल है इसके बारे में आप कमेंट करके ज़रूर बताना। और मेरे रिकमेंडेशन की बात करें कि क्या ये रिकमेंडेड कर सकता हूँ, तो जी हाँ मैं रिकमेंडेड कर सकता हूँ। अगर आपको ए ओ एस पी वाले रोम पसंद आते हैं तो ये आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। और यहाँ पे जो डायलर आपको मिलता है ना, ये गूगल का डायलर है, तो अनाउंसमेंट वाला आपको चीज़ यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि आप लोग अक्सर कहते हुए डायलर के बारे में ज़रूर बता देना, तो यही डायलर है जो कि किसी काम का डायलर नहीं है। तो आप चाहो तो ट्रू कॉलर वगैरह यूज कर लेना ताकि आप कॉलिंग वगैरह में थोड़ा सा बेनिफिट ले पाओ, ठीक है। बस इतना ही सा था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक guys tata bye bye. Flashing guide से रिलेटेड एक वीडियो मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, चेकआउट कर लेना। अगर आपको कोई भी डाउट है तो उसे चेक करके फॉलो कर लेना मेथड को, आप इजी इंस्टॉल कर पाओगे, ठीक है। बाय।